हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे OnePlus 9 series के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं ये एक फ्लैगशिप सीरीज़ है और इसमें आपको दो स्मार्टफोन्स देखने को मिल जाते हैं, OnePlus 9 and 9 Pro। So guys, OnePlus एक ऐसा ब्रांड है जिसमें आपको इसके प्रीवियस स्मार्टफोन के अपग्रेड स्मार्टफोन काफ़ी जल्द देखने को मिलते रहते हैं। अभी रिसेंटली OnePlus 8 सीरीज़ को लॉन्च किया गया था जिसमें आपको काफ़ी बेटर स्मार्टफोन देखने को मिल रहे थे। सो गाइस, इसका जो प्रीवियस स्मार्टफोन था वो था OnePlus 8T, जिसमें आपको काफ़ी मिक्सअप स्पेसिफिकेशंस देखने को मिल जाती थी और जिसका लॉन्च करने का कोई लॉजिक ही नहीं था। लेकिन गाइस, अब जो आपको 9 सीरीज़ देखने को मिलने वाली है ये एक बहुत ही बड़ा अपग्रेड होने वाली है इसकी 8 सीरीज़ से। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इसकी एक्सपेक्टेड स्पेसिफिकेशंस के बारे में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही लेटेस्ट टेक वीडियोस के लिए। सो गाइस, सबसे पहले बात करें इसके prosesar को लेकर, इसमें काफ़ी सारा अपग्रेड आपको देखने को मिलने वाला है क्योंकि गाइस यहाँ पर आपको एक बहुत ही न्यू prosesar देखने को मिल जाएगा जो कि है Snapdragon 875 का। और गाइज़ ये 865 से काफ़ी बेटर रहने वाला है क्योंकि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की ओर से आने वाला है, नेक्स्ट फ्लैगशिप prosesar रहने वाला है और आने वाले सभी फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स में आपको यही prosesar देखने को मिल सकता है। तो गाइज़ इस सीरीज़ में आपको eight G B and twelve G B के रैम वेरिएंट और टू फिफ्टी सिक्स जी बी की स्टोरेज कैपेसिटी तक देखने को मिल सकती है। बात करें इसकी परफॉर्मेंस को लेकर तो गाइज OnePlus में आपको काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है, लेकिन 9 सीरीज़ में आपको एक नेक्स्ट लेवल परफॉर्मेंस देखने को मिल सकती है। बात करें इसके डिस्प्ले के बारे में तो इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले ही देखने को मिल जाएगी, जैसा कि सेम इसकी 8 सीरीज़ में देखने को मिलती है। लेकिन जो इसका रियल अपग्रेड रहने वाला है वो होगा इसके रिफ्रेश रेट को लेकर। इस स्मार्टफोन सीरीज़ में आपको हायर रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का, जबकि OnePlus 8 सीरीज़ में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। और ये इसके प्रो मॉडल में रहने वाला है और इसी के साथ ये display quad H D plus की रहने वाली है, जबकि OnePlus 9 में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का हायर रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा जो कि फुल एच डी प्लस के रेजोल्यूशन के साथ ही आने वाली है। और गाइस बात करें इसके फ्रंट साइड कैमरा की तो यहाँ पर आपको centre punch hole design selfie camera देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आपको सैमसंग के स्मार्टफोन्स में देखने को मिलता है। और ये बहुत ही बेटर डिज़ाइन लगने वाला है as compare to side punch hole के। सो गाइस बात करें इसकी चार्जिंग कैपेसिटी के बारे में, यहाँ पर भी आपको काफ़ी बड़ा अपग्रेड देखने को मिल जाएगा। इसी स्मार्टफोन सीरीज़ में आपको 65 वॉट का फास्ट चार्जर सपोर्ट देखने को मिल जाता है। ये सेम आपको OnePlus T के स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। गाइस OnePlus 9 सीरीज़ में 40 वॉट तक का वायरलेस चार्जर सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। और गाइस बात करें OnePlus 9 सीरीज़ के कुछ अदर फीचर्स की तो I P sixty eight की रेटिंग, ड्यूल स्टीरियो स्पीकर्स का support, in display fingerprint sensor और एन एफ सी का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। गाइस बात करें इसके सॉफ्टवेयर को लेकर तो OnePlus 9 सीरीज़ में इन द बॉक्स आपको एंड्रॉयड 11 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और ऑक्सीजन ओ एस 11 के साथ। तो गाइस आप हमें कमेंट करें कि आपको ये स्मार्टफोन सीरीज़ कैसी लगी और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह के किसी भी स्मार्टफोन और टेक्निकल अपडेट से जुड़ी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।